Hello everyone, welcome to physicsmath. आज हम लोग डिस्कस करेंगे electrostatic potential and capacitance का टॉप हंड्रेड mcqs। ये Part3 है, part one and part two already channel में अपलोड किया गया है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है class 12 एंड NEET के लिए। बिल्कुल बेसिक फंडामेंटल से आगे हम लोग इसमें कवर किए हैं। एनसीईआरटी एग्जाम्पलर के भी ऑलमोस्ट सारे mcq इसमें इन्वॉल्व हैं। और अगर आप लोग इस चैनल पर फर्स्ट टाइम है तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जा सकते हैं या फिर चैनल के मेन पेज पर, वहाँ पर बहुत सारा कंसेप्चुअल वीडियो अपलोड किया गया है जो आप लोग के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। चलिए देखते हैं हम लोग आज का क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, in a region of constant potential. ये क्वेश्चन एनसीईआरटी एग्जाम्पल से है। In a region of constant potential the electric field is uniform. ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाएगा बिकॉज इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है, relation D V by D R. तो अगर इसको पोटेंशियल कांस्टेंट करना है तो इलेक्ट्रिक फील्ड को जीरो करेंगे तभी D V by D R zero आएगा, और D V by D R zero आया तो भी कांस्टेंट होगा। तो भी कांस्टेंट होने के लिए हम लोग को इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होना पड़ेगा। इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पर यूनिफॉर्म बोल रहा है तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो गया। The electric field is zero, ये सही हो सकता है, ये सही है। जस्ट अभी हम लोग देखें, there can be no charge inside the region, ये भी करेक्ट है बिकॉज चार्ज नहीं है तो अंदर में इलेक्ट्रिक फील्ड भी नहीं है। The electric field shall necessarily change if a change if a charge is placed outside the region, ये भी गलत स्टेटमेंट है। इसका करेक्ट हो जाएगा बी एंड सी, तो इसका option B and C correct होगा, दो करेक्ट ऑप्शन इसमें होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a positive charge particle is released from rest in an uniform electric field, the electric potential energy of the charge क्या होगा? तो एक पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल को अगर हम लोग रिलीज करेंगे इलेक्ट्रिक फील्ड में तो उसको इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में फोर्स आएगा, तो वो पार्टिकल एक्सेलरेट करेगा, तो उसका काइनेटिक एनर्जी क्या होगा, काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज करेगा, और काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज करेगा तो पोटेंशियल एनर्जी उसका ऑब्वियसली डिक्रीज करेगा बिकॉज एनर्जी कंजर्व रहेगा। तो एनर्जी इसका इंक्रीज हो रहा है काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में, तो पोटेंशियल एनर्जी इसका डिक्रीज करेगा। तो ऐसा ऑप्शन देखिए कौन सा है, तो the electric potential energy of charge particle decreases because the charge moving along the electric field, तो ये सही हो जाएगा। चार्ज इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में जा रहा है, पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल है इसीलिए, और इसके इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में जाने से काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज किया, hence based on the concept of energy conservation हम लोग बोल सकते हैं इसका पोटेंशियल एनर्जी डिक्रीज करेगा, तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if 100 joule of work has to be done in moving an electric charge of 4 coulomb from a place where potential is minus 10 volt to another place where potential is V volt, find the value of V. तो देखिए हम लोग के पास रिलेशन होता है delta V equal to work done by charge. Delta V होता है चेंज इन पोटेंशियल, तो फाइनल पोटेंशियल पार्टिकल का भी है, तो ये V final minus V initial को हम लोग डेल्टा वी बोलते हैं। और वर्क डन का वैल्यू दे दिया है 100 जूल डिवाइड बाय चार्ज है 4 कूलम्ब। तो फाइनल पोटेंशियल भी है माइनस इनिशियल पोटेंशियल है minus ten volt, that is hundred by four, इसको हम लोग 25 लिख सकते हैं। तो यहाँ से सॉल्व करके भी प्लस टेन आ जाएगा 25, तो भी का वैल्यू यहाँ से आ रहा है 15, तो 15 वोल्ट हो जाएगा भी का वैल्यू। तो इसका करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a metallic hollow spherical surface of radius 5 centimetre is charged such that the potential on its surface is 10 volt, the potential at the center is। देखिए मेटालिक है, मेटालिक है तो ये इक्विपोटेंशियल होगा, जो सरफेस का पोटेंशियल होगा वो इनसाइड किसी भी पॉइंट का होगा। सरफेस का पोटेंशियल 10 वोल्ट है और मेटालिक सरफेस है कंडक्टर, तो इनसाइड किसी भी पॉइंट पर उसका पोटेंशियल सेम होगा जो सरफेस पर होगा, बिकॉज इक्विपोटेंशियल होता है। तो the potential at centre is also 10 volt, option B correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the potential of a large liquid drop when 8 liquid drops are combined is 20 volt, then the potential of each single drop. देखिए 8 ड्रॉप कंबाइन होकर के एक बड़ा सा ड्रॉप बनाया है, ये हम लोग का सपोज 8 ड्रॉप का कॉम्बिनेशन था और ये एक बड़ा सा ड्रॉप में कन्वर्ट हुआ है। इसका रेडियस हम लोग आर बोल देते हैं और ये ईच ड्रॉप का रेडियस हम लोग स्मॉल आर ले लेते हैं। इसका चार्ज क्यू ले लेते हैं, इस पर टोटल चार्ज एट क्यू आ जाएगा। ये बिगर ड्रॉप का पोटेंशियल जो हो जाएगा भी, वो के क्यू बाई आर होता है, तो के चार्ज है इसका eight Q, eight Q divided by इसका रेडियस आर। और ईच स्मॉलर ड्रॉप का पोटेंशियल कितना हो जाएगा भी, इसको भी एस बोल दे रहे हैं, V smaller that is K Q by R. तो हम लोग को बेसिकली के क्यू बाय आर फाइंड करना है ईच स्फेरिकल ईच सिंगल ड्रॉप का। तो अब देखिए यहाँ पर से 8 ड्रॉप मिलके एक सिंगल ड्रॉप बनाया, तो हम लोग यहाँ पर वॉल्यूम कंजर्वेशन करेंगे। इसका टोटल का वॉल्यूम इक्वल टू ये वॉल्यूम हो जाएगा, तो eight into four by three pi small R cube that is equal to four by three pi R cube. हम लोग टोटल वॉल्यूम कंजर्व किए तो यहाँ से हम लोग को मिल गया eight R cube equal to R cube. तो यहाँ से हम लोग का आर का वैल्यू देखिए क्यूब रूट ले लेंगे तो टू आर आ जाएगा। अब हम लोग इसमें पुट कर लेते हैं वैल्यू, तो K into eight Q divide by R का वैल्यू टू आर, तो ये सॉल्व होगा कितना आ जा रहा है वैल्यू K Q by R into four. तो अब ये किसका पोटेंशियल था, बिगर ड्रॉप का था। तो देखिए बिगर ड्रॉप का पोटेंशियल आ गया इतना, और ये है, ये जो एक्सप्रेशन है के क्यू बाय आर, ये स्मॉलर ड्रॉप के लिए है। हम लोग का रिलेशन क्या आ गया, V इक्वल टू, इसको हम लोग बोल देंगे वी एस, स्मॉलर ड्रॉप का पोटेंशियल इंटू फोर। तो वी एस आ गया हम लोग का वी बाय फोर, और वी हम लोग का है ट्वेंटी, ट्वेंटी बाय फोर, तो ये हो जाएगा फाइव वोल्ट, तो जो कि ऑप्शन सी में है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a charge Q is placed at the origin, the electric potential due to this charge at a given point is V. The work done by an external force in bringing another charge Q from infinity up to the point is. तो पोटेंशियल V है तो V होता है वर्क डन बाय चार्ज। तो वर्क डन इन्फिनिटी से उस पॉइंट पर ले आने में कितना हो जाएगा, मल्टीप्लाई कर लेंगे हम लोग यहाँ से, तो V इन्फिनिटी टू P हो जाएगा, पॉइंट P का पोटेंशियल V है तो ये हो जाएगा Q इंटू V। तो Q into V option B में है, तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the potential of the electric dipole varies with distance R as. तो डायपोल का पोटेंशियल डिस्टेंस आर से किस तरह वेरी करता है? डायपोल होता है तो याद रखना है फॉर्मूला, वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल आर क्यूब होता है डायपोल के इसमें। Single, just one second, the potential of electric dipole varies with distance R. यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड वेरी करता है आर क्यूब, ये आर स्क्वायर के फॉर्म में वेरी करता है, आर स्क्वायर के फॉर्म में, याद रखना है। इलेक्ट्रिक फील्ड होता है तो आर क्यूब के फॉर्म में वेरी करता है। ये फॉर्मूला डायरेक्ट डायपोल का है, K P cos theta by R square. आप लोग को याद होगा डायपोल का potential any point general point पर आर डिस्टेंस फ्रॉम सेंटर, तो भी यहाँ पर इन्वर्सली प्रोपोर्शनल आर स्क्वायर हो जा रहा है, तो ऑप्शन डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the potential in the the potential in the equatorial plane of a dipole having dipole moment P. तो इक्वेटर इक्वेटोरियल प्लेन पर किसी भी डायपोल का ये माइनस क्यू चार्ज है प्लस क्यू चार्ज है, तो इक्वेटोरियल प्लेन पर पोटेंशियल जीरो होता है ऑलवेज, बिकॉज दोनों चार्ज का पोटेंशियल का सम होगा तो इसका पोटेंशियल नेगेटिव और इसका पोटेंशियल पॉजिटिव, दोनों सेम वैल्यू यहाँ पर सम हो जाएगा जीरो। सो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, A B and C are three points in uniform electric field, the electric potential is.
क्या होगा, मैक्सिमम कहाँ पर होगा, मिनिमम कहाँ पर होगा, ये पता करना है। तो याद रखना है इलेक्ट्रिक फील्ड हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल जाता है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन देखिए, लेफ्ट से राइट है, तो सबसे ज़्यादा पोटेंशियल बी पर होगा और सबसे कम होगा ए पर, और एवरेज होगा सी पर। तो मैक्सिमम एट बी होना चाहिए, तो मैक्सिमम एट बी हो जाएगा, मैक्सिमम एट ए नहीं होगा, मिनिमम एट ए होगा, एंड मैक्सिमम एट सी भी नहीं होगा, सेम भी नहीं होगा, बिकॉज हाई से लो जाता है इलेक्ट्रिक फील्ड, तो B at highest potential. So option B is correct. Next question है, the graph shows variation of voltage V across the plates of two capacitors A and B versus increase of charge Q stored in them. Which of the following capacitor has higher capacitance? तो V इक्वल टू होता है Q by C, तो C क्या हो जाएगा हम लोग का, यहाँ से Q by V, ये रिलेशन आ जाएगा। तो देखिए चार्ज यहाँ पर कांस्टेंट है इस लाइन पर, तो C इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो गया V का। अब C इन्वर्सली प्रोपोर्शनल V का है, जिसका V कम होगा उसका C ज़्यादा होगा। मतलब which of the following has higher capacitance, तो V जिसका कम होगा, A का V कम है तो A का capacitance ज़्यादा होगा, और V का, B का पोटेंशियल ज़्यादा है तो उसका capacitance कम होगा। तो A का पोटेंशियल होगा हाइयर, बिकॉज A का, A का capacitance हायर होगा, बिकॉज A का पोटेंशियल क्या है, लोअर है एज कंपेयर टू B। तो capacitance of A will be greater than capacitance of B, higher capacitance पर हो जाएगा कैपेसिटर A। नेक्स्ट क्वेश्चन है, two plates of capacitor are at potential minus ten and thirty volt. If the separation between the plate is 2 metre, the electric field between them is. Electric field होता है delta V by delta R. Delta V है potential difference, तो थर्टी माइनस माइनस टेन हम लोग कर लेंगे। डिफरेंस एक प्लस में एक माइनस में है तो दोनों ऐड हो जाएगा डेल्टा वी करने से, और आर है 2, तो ये फोर्टी बाई टू आ जाएगा सॉल्व होकर के। तो फोर्टी बाई टू कितना हो जाएगा, 20 हो जाएगा। सो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। तो ये था हम लोग का पार्ट थर्ड। पार्ट फोर भी जल्दी ही हम अपलोड करेंगे, तो देखते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।